आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी meethi tikiya की रेसिपी। एकदम परफेक्ट meethi tikiya बनेगी जब आप मेरे बताए तरीके से इसे बनाएंगे। स्टेप बाय स्टेप बस आप इस मेथड को फॉलो करें, फिर आप देखिए आपकी meethi tikiya बाहर से एकदम कुरकुरी होंगी और अंदर से खस्ता, एकदम मुंह में घुलने वाली। आप सुन सकते हैं इसको।
है ना, बहुत ही क्रिस्पी।
तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। meethi tikiya बनाने के लिए सबसे पहले हम दो कप मैदा लेंगे। अब इसमें हम डालेंगे आधा चम्मच इलायची पाउडर और हाफ कप मैंने इसमें डाली है सूजी सेमोलिना, जिसका वेट अगर हम मेजर करेंगे तो ये 40 ग्राम के करीब है। ये मैं तीन टेबलस्पून इसमें सफ़ेद तिल डाल रही हूँ, इससे टिकिया का लुक अच्छा आएगा और टेस्ट भी अच्छा आएगा, तो अगर आपके पास है तो ज़रूर डालिएगा। और वन थर्ड कप मैंने इसमें डाला है डेसिकेटेड कोकोनट नारियल, जिसका वेट है तकरीबन 50 ग्राम। दो टेबल स्पून इसमें खसखस डाल रही हूँ, इससे भी टिकिया का लुक और टेस्ट अच्छा आएगा, तो अगर आपके पास है तो ज़रूर डालिएगा। वन थर्ड कप मैंने इसमें डाला है देसी घी, आप इसमें डालडा भी डाल सकते हैं, लेकिन देसी घी इसके साथ बेस्ट जाता है। और इन सभी ड्राई इंग्रेडिएंट्स को पहले हाथों की मदद से अच्छे से मिला देंगे, तो एक तरह से इसमें हम अच्छा सा मोयन दे देंगे। तो घी को और आटे को बहुत अच्छी तरीके से हमें मिक्स करना है, दोनों हाथों से रब करते हुए। दोनों हाथों से इसे मिक्स करने के बाद इसका हम आटा गूंद लेंगे। तो इसका आटा गूंदने के लिए सबसे पहले हम चीनी का सिरप बनाकर तैयार कर लेंगे। तो शुगर सिरप एक तरह की चाशनी ऐसी होती है जिसमें बहुत ज़्यादा गाढ़ापन नहीं होता और ये गुलाब जामुन वाली चाशनी से भी ज़्यादा पतली होती है। ये शक्कर और पानी को उबालने और शक्कर के पूरे घुलने तक बनाई जाती है। एक पैन में थोड़ा पानी 115 मिली या आधा कप पानी डालें। फिर इसमें एक कप चीनी, अगर वेट मेजर करेंगे तो ये 150 ग्राम है, डालें और घुलने तक हिलाएं। चीनी आमतौर पर कुछ ही मिनटों में घुल जाती है। उबल जाने पर आंच से उतारकर ठंडा होने दें। तो शुगर सिरप बनकर तैयार है और यह ठंड भी हो गया है। शुगर सिरप डालकर अच्छी तरह से इसे हाथों से मिला ले और इसका आटा बनाकर तैयार कर ले। शुगर सिरप डालकर आटा गूंदने की वजह से टिकिया फ्राई करते समय बिखरेगी नहीं और ना ही टूटेंगे। आटे को अच्छी तरह से असेंबल कर ले। मैंने आटे में पूरा शुगर सिरप डालकर इसे अच्छी तरह से गूंथ लिया है। ये मुझे थोड़ा सा टाइट लग रहा है तो इसमें दो चम्मच दूध डालकर मिलाइए। इसका आटा रखने के बाद थोड़ा टाइट हो जाएगा और अपना आप एडजस्ट हो जाएगा। ये थोड़ा चिपचिपा सा, लेकिन थोड़ी देर रखने से सूजी फूल जाती है और ये अपने आप एडजस्ट हो जाता है। ये देखिए थोड़ा सख्त हो गया है। अब आटे को हम आधा घंटे के लिए रेस्ट के लिए छोड़ देंगे। अगर ज़्यादा देर के लिए इसे रखें तो इसे आप फ्रिज में रखें, क्योंकि अब गर्मी शुरू होने वाली है और बाहर रखने से ये खमीर हो जाता है। तो यहाँ पर आटे को रखे हुए तकरीबन आधा घंटा हो चुका है।
अब हम आटे को तीन हिस्सों में डिवाइड कर लेंगे। देखिए, दो हिस्से हम एक साइड में रख लेंगे और एक हिस्सा लेकर इसकी गोल लोई बना लेंगे। अब इनमें से एक लोई लेकर के इसकी हम रोटी बेलकर तैयार कर लेंगे। कोशिश करें कि इसमें पलेथन का यूज़ ना करें। अगर ज़रूरत पड़े तो बेलन पर थोड़ा सा तेल लगाकर चिकना कर ले, बहुत ज़्यादा पतली रोटी ना बेले। जिस तरह से हम पराठा बेलते हैं ठीक उसी तरह से। ये देखो इसकी साइज़ लगभग एक बटा आठ इंच या चीनी कुकी की मोटाई में बेल लें। पकने पर टिकियाँ थोड़ी फूल जाएंगी। इसके बाद रोटी पर बचे हुए खसखस को फैला दें और बेलन या हाथ से इसे सेट कर लें। उसके ऊपर हल्के से दबा दें जिससे उनमें खसखस चिपक जाएं। अब एक माचिस की तिली या फोक की सहायता से इसमें छेद कर दीजिए ताकि टिकिया फूले नहीं। अगर टिकिया फूल जाती है तो वो करारी नहीं बन पाती, वो पूरी के जैसे सॉफ्ट हो जाती है। अपनी पसंद के कटर का यूज़ करें। हम एक गिलास से रोटी को टिक्की की तरह काट लेंगे या कटर की मदद से गोलाकार साइज में काट लें। सारी टिकिया ऐसे ही बना लीजिए। टिकिया तलने के लिए तेल गरम करें। टिकिया को कभी भी तेज आंच पर न तलें। घी को सही तापमान पर गर्म करना इम्पोर्टेंट है। आटे की एक छोटी सी लोई को घी में डालिए। वह नीचे तक डूब जाएगी और तुरंत धीरे धीरे चटकने लगेगी, धीरे धीरे ऊपर उठेगी और भूरी नहीं बल्कि सुनहरी तलेगी। यदि यह ऊपर नहीं आ रहा है तो घी पर्याप्त गर्म नहीं है। यदि ये तेजी से काला हो रहा है तो तापमान कम करने के लिए और घी डालें। अब मध्यम तापमान पर एक एक करके टिकियां डालें। इन्हें दोनों तरफ से सुनहरा भूरा होने तक तलें। टूटने से बचाने के लिए उन्हें धीरे से पलटना मेक श्योर करें। ये सर्दी में बहुत अच्छा विकल्प है मीठे का, और ये जल्दी खराब भी नहीं होती। इसको आप 15 से 20 दिन तक स्टोर करके रख सकते हैं किसी एयरटाइट कंटेनर में। अच्छी टिकिया की क्वालिटी आटे पर डिपेंडेंट करती है। अगर बहुत सख्त है तो सख्त टिकिया मिलेगी, अगर आटा नर्म होगा तो टिकिया टूट सकती है। बेस्ट रिजल्ट्स पाने के लिए मेक श्योर करें कि आटा सख्त, थोड़ा सख्त होना चाहिए। मक्खन की जगह घी का यूज़ कर सकते हैं। अलग दिखने के लिए कुकीज़ कटर का यूज़ करके डिफरेंट शेप्स बना सकते हैं। चाय या कॉफ़ी के साथ नाश्ते के रूप में परोसना सबसे अच्छा है। जैसे ही हल्का सुनहरा रंग ऊपर आता है, अतिरिक्त तेल सोखने के लिए इसे किचन पेपर पर निकाल लीजिए। तलने के तुरंत बाद कभी भी ढककर न रखें। लीजिए, आपकी meethi tikiya बनाने की विधि कंप्लीट हुई। अब आप ठंडा होने पर meethi tikiya का आनंद लें और अगर कोई आपसे meethi tikiya के बारे में पूछे तो उसे इसके बारे में ज़रूर बताएं। लगभग पंद्रह दिनों तक इसे ठंडी जगह या तीस डिग्री से कम तापमान पर रखें। यूज़ के तुरंत बाद कंटेनर को सील करना न भूलें क्योंकि ये वायुमंडलीय तापमान के कारण ये गीला हो जाएगा।
बनकर तैयार हुई है और इसकी आवाज़ मैं आपको सुनाती हूँ, है ना, बहुत ही क्रिस्पी।
मुझे उम्मीद है कि आपको ये रेसिपी पसंद आई होगी। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज़ इसे अपने दोस्तों और परिवार के साथ शेयर करें। और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। धन्यवाद और अलविदा।